हाय फ्रेंड्स, multitech के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं AC PCB ट्रेनर विवेक आज फिर से आपके सामने एक नए टॉपिक पे उपस्थित हूं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो SMPS का ही है, क्योंकि SMPS पे दो वीडियो मैंने इससे पहले इसी चैनल पे डाल चुका गया है मेरा वीडियो, और उसमें आप लोगों का कमेंट था कि अगला जो सेक्शन है SMPS का उस पर वीडियो बनाइए। तो आज मैं SMPS के अगले दो सेक्शन को ये कर बताऊंगा आप लोगों को कि कैसे वो काम करता है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, लास्ट तक बने रहिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि multitech जो है वो AC PCB की चीप लेवल रिपेयरिंग सिखाता है, चाहे वो इन्वर्टर PCB हो या नॉन इन्वर्टर PCB हो। और यहाँ पर आपको चीप लेवल की पूरी कंप्लीट प्रैक्टिकल के साथ रिपेयरिंग कराई जाती है। और multitech का खुद का सर्विस सेंटर है, जहाँ पर आप वहाँ पर भी रिपेयरिंग कर सकते हैं, अपनी PCB लाकर रिपेयर करवा सकते हैं। और किसी कंपोनेंट की ज़रूरत पड़े या किसी PCB की ज़रूरत पड़े तो वो भी आपको यहाँ से प्रोवाइड करा दी जाएगी। तो चलिए स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं, अगर इंटरेस्टेड है तो विजिट करके डेमो क्लास लेके एडमिशन भी ले सकते हैं। तो वीडियो को बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं और आते हैं SMPS के बारे में सर्किट को समझते हैं। तो SMPS का जो EMI सेक्शन था उसके बारे में हमने शुरू में पढ़ लिया था कि EMI सेक्शन में AC इनपुट को फिल्टरेशन करने का काम किया जाता है, प्रोटेक्शन का काम किया जाता है और फिर उसको DC कन्वर्ट में कन्वर्ट कर दिया जाता है। मतलब कि अगर EMI सेक्शन में 220 वोल्ट AC दी जाती है तो उसको तुरंत DC बना लिया जाता है DC कन्वर्ट में, और लगभग 300 वोल्ट की DC बनती है। तो मेन फिल्टर कैपेसिटर पे हमारा 300 वोल्ट की DC बनती है। ये हमने पिछले क्लास के वीडियो में पिछले वीडियो में देख लिया था। तो आज हम देखेंगे कि उसके आगे जो SMPS काम करता है वो कैसे काम करता है। तो हमारा ये जो मेन फिल्टर कैपेसिटर आप देख रहे हैं ये DC कन्वर्ट का ही है। ये DC कन्वर्ट का हमारा मेन फिल्टर कैपेसिटर है और यहाँ पर जो हमारा DC बनता है वो बनता है प्लस तीन सौ। DC जो बनता है 300 वोल्ट DC हमारा लगभग यहाँ पे बनता है। और इसी DC को हमें ट्रांसफार्मर के थ्रू, यहाँ पर हमारा ट्रांसफार्मर लगा रहता है जिसको हम लोग SMT भी बोलते हैं, SMT। ये ट्रांसफार्मर इस टाइप का आपको देखने के लिए मिलेगा जिसको हम लोग SMT बोलते हैं, या चॉपर भी इसको बोला जाता है। तो ये ट्रांसफार्मर जो है 300 वोल्ट की DC को स्टेप डाउन करेगा, लेकिन हम लोग पढ़े हैं कि ट्रांसफार्मर जो होता है वो DC वोल्टेज को कम या ज़्यादा नहीं करता है, क्योंकि ट्रांसफार्मर के अंदर प्राइमरी कॉइल में जब मैग्नेटिक फील्ड बनता है तभी सेकेंडरी में वो कम या ज़्यादा होता है, स्टेप डाउन या स्टेप अप होता है। लेकिन DC में कोई फ्रिक्वेंसी नहीं होती है। अगर ये DC सप्लाई हम ट्रांसफार्मर के प्राइमरी कॉइल पर देते हैं तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा और सेकेंडरी आउटपुट में कोई सप्लाई आउटपुट नहीं होगी। तो फिर इसके आगे ही हम देखते हैं कि हमें एक ऐसा ट्रांसफार्मर लगा हुआ मिलता है, 300 वोल्ट के आगे जो सप्लाई जाती है वो ट्रांसफार्मर पे जाती है, और वो ट्रांसफार्मर हमें इस टाइप का देखने के लिए मिलेगा, जो कि एक बार मैं इसको बड़ा करके दिखा रहा हूँ आपको।
इस टाइप का ट्रांसफार्मर यहाँ पर लगा रहता है, जिसको एसएमटी बोलते हैं, स्विच मोड ट्रांसफार्मर, या इसको चॉपर के नाम से भी जाना जाता है। बहुत लोग इसको डीसी ट्रांसफार्मर भी बोलते हैं। तो यहाँ पर तो हम 300 वोल्ट की सप्लाई जो देखेंगे इसके प्राइमरी कॉइल पे दे दी जाती है, लेकिन इसके प्राइमरी कॉइल पे 300 वोल्ट डीसी देने से वो हमारा सेकेंडरी में आउटपुट नहीं होगा, क्योंकि ट्रांसफार्मर डीसी पे काम नहीं करता है। डीसी मतलब कि वो डायरेक्ट चलता है और इसके अंदर जो सप्लाई चाहिए वो फ्रिक्वेंसी वाली चाहिए, तभी मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। और जैसे ही प्राइमरी में मैग्नेटिक फील्ड बनेगा सेकेंडरी से क्या होगा, वो आउट होगा। लेकिन डीसी में कोई फ्रिक्वेंसी नहीं होती है, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा और आउटपुट में हमारा जो डीसी है वो कम नहीं होगा। तो उसके लिए क्या किया जाता है कि STR सेक्शन बनाया जाता है। उसके लिए STR सेक्शन बनाया जाता है। लेकिन उसके पहले मैं आपको ये भी बता दूं कि जहां पर ये चॉपर लगा रहता है, एसएमटी ट्रांसफार्मर लगता है, वहां से हमारा जो SMPS का सर्किट है वो दो भागों में बढ़ जाता है। ये ट्रांसफार्मर से आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ से जो मैंने येलो लाइन बनाया है, इसके इधर जो है प्राइमरी सेक्शन हो जाता है और उसके आउटपुट में यहाँ से जो बढ़ जाती है वो सेकेंडरी सेक्शन हो जाती है। और प्राइमरी का ग्राउंड अलग होता है, सेकेंडरी का ग्राउंड जो है SMPS का वो अलग होता है। तो SMPS में हमारा प्राइमरी सेकेंडरी कहाँ से बढ़ जाता है, तो जहाँ चॉपर लगाया जाता है प्राइमरी कॉइल और सेकेंडरी कॉइल से हमारा जो SMPS सर्किट है वो दो भागों में बढ़ जाता है, एक तरफ प्राइमरी और एक तरफ सेकेंडरी। प्राइमरी में हम देख रहे हैं कि हमारा 300 वोल्ट है और सेकेंडरी में जो हमें सप्लाई चाहिए वो 12 वोल्ट 5 वोल्ट चाहिए। तो एक तरफ 300 हाई वोल्टेज और एक तरफ लो लो वोल्टेज। अब प्राइमरी सेकेंडरी में तो हमारा बढ़ गया, लेकिन प्राइमरी में जो हमारी सप्लाई वो डीसी है जिसको सेकेंडरी में कम करना है। इसको फ्लाई बैक ट्रांसफार्मर भी कहते हैं, जो डीसी टू डीसी को कम करता है। लेकिन डीसी को ये ट्रांसफार्मर कम तभी करेगा जब इसके प्राइमरी वाइंडिंग में फ्रिक्वेंसी वाली सप्लाई दी जाएगी। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ से जो 300 वोल्ट की सप्लाई है, ये 300 वोल्ट की सप्लाई कहाँ दे दी गई, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी पे। ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी कॉइल है यहाँ पे, जैसे ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी कॉइल है इसका पहला टर्मिनल और ये इसका दूसरा टर्मिनल। तो यहाँ से 300 वोल्ट जो मेन फिल्टर कैपेसिटर पे बन रहा है वो कहाँ दे दिया गया, ट्रांसफार्मर के प्राइमरी कॉइल के पहले टर्मिनल पे, और ये दूसरे टर्मिनल से आउट होगा तो यहाँ पर भी 300 वोल्ट दिखेगा, यहाँ पर भी 300 वोल्ट दिखेगा। लेकिन अब 300 वोल्ट ट्रांसफार्मर के प्राइमरी कॉइल पे बन रहा है डीसी, कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं बन रहा है, जिसकी वजह से सेकेंडरी में कोई आउटपुट नहीं होगा। और इसके साथ एक और ट्रांसफार्मर आप देख रहे हैं, ट्रांसफार्मर में कॉइल देख रहे हैं जो प्राइमरी के साइड में, इसको हम ऑक्सिलरी बोलते हैं। तो ऑक्सिलरी और सेकेंडरी तीनों आउटपुट ही होता है, बस अंतर ये होता है कि ये सेकेंडरी का जो आउटपुट है वो सेकेंडरी की तरफ रहता है और ऑक्सिलरी का जो आउटपुट है वो सेकेंडरी के साथ ही होता है, लेकिन इसका जो आउटपुट है वो प्राइमरी की तरफ होता है। तो इसका ग्राउंड जो होता है वो प्राइमरी से हो जाता है, तो इसको हम ऑक्सिलरी आउटपुट भी बोलते हैं। तो ये सारा सेक्शन हम आपको एक एक सेक्शन करके टॉपिक बनाएंगे। अभी हम थोड़ा सा शॉर्ट में बता दे रहे हैं, और उसके बाद आज जो हम क्लियर करेंगे वो STR सेक्शन और स्नबर सर्किट को पूरा करेंगे। मतलब प्राइमरी में ही STR सेक्शन और जो स्नबर सर्किट है उसको इस वीडियो में हम कंप्लीट करने वाले हैं, तो ध्यान से देखते रहिए।
तो इसमें क्या गया कि ट्रांसफार्मर के पहले टर्मिनल पे 300 वोल्ट दे दिया गया। जब तक दूसरे टर्मिनल पे स्विचिंग नहीं कराया जाएगा, मतलब इस डीसी को तब तक हम स्विचिंग करा के एसी में नहीं बदलेंगे तब तक यहाँ मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा प्राइमरी में, और मैग्नेटिक फील्ड नहीं बनेगा तो सेकेंडरी हो या ऑक्सिलरी हो कोई सप्लाई आउटपुट नहीं होगी। तो कहने का मतलब है कि अब हमें यहाँ पर डीसी सप्लाई को एसी में कन्वर्ट करना है, और डीसी सप्लाई को एसी में कन्वर्ट करने के लिए डीसी को हमें ऑन ऑफ करना होगा, क्योंकि एसी जो होती है वो ऑन ऑफ होती है, एक सेकेंड में 50 बार ऑन ऑफ हो जाती है हमारे इंडिया में। तो फिर यहाँ जो डीसी डायरेक्ट चल रही है उसको अगर हम ऑन ऑफ करने लगे तो वो हमारा एसी में कन्वर्ट हो जाएगा, और यहाँ ट्रांसफार्मर पे जब ऑन ऑफ की सप्लाई मिलेगी प्राइमरी कॉइल पे तो मैग्नेटिक फील्ड बनना स्टार्ट हो जाएगा प्राइमरी कॉइल में, और सेकेंडरी में और ऑक्सिलरी में जो है वो आउटपुट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब बात आ गई कि यहाँ पर स्विचिंग कैसे कराया जाए। अब यहाँ पे जो स्विचिंग कराया जाएगा ट्रांसफार्मर के प्राइमरी कॉइल के दूसरे टर्मिनल पे जो स्विचिंग कराया जाएगा वो स्विचिंग हमें ग्राउंड से कराना है। कौन सा ग्राउंड? मेन फिल्टर का जो ग्राउंड है प्राइमरी साइड में, ये पॉजिटिव है और इस टर्मिनल को ग्राउंड से स्विचिंग कराना है। स्विचिंग का मतलब कि ग्राउंड पे टच करना है, हटाना है, टच करना है, हटाना है, टच करना है, हटाना है, वो भी एक सेकंड में लगभग हज़ार किलो बार, इससे ज़्यादा। क्योंकि अगर हम ट्रांसफार्मर के प्राइमरी पे अगर 300 दे रहे हैं और दूसरे टर्मिनल को अगर ग्राउंड से टच करेंगे तो 300 वोल्ट जब ग्राउंड से टच होगा तो शॉर्ट हो जाएगा, इतना गर्मी होगी कि ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी कॉइल है वो खराब हो जाएगा। तो स्विचिंग कराने का मतलब कि बहुत तेज़ी से कराना है। अगर हम देखते हैं कि 10 वोल्ट की कोई बैटरी है या 5 वोल्ट की, उसके प्लस माइनस से वायर जोड़ के अगर हम शॉर्ट करते हैं तो गर्म होकर वायर पिघलने लगता है। तो अब सोचिए कि 300 वोल्ट यहाँ पे आ रहा है, अगर ग्राउंड से स्विचिंग कराएंगे तो खराब होने का भी चांस हो, लेकिन स्विचिंग इतना तेज कराएं कि टच करें हटाए, टच करें हटाए, स्विचिंग इतना तेज कराएंगे कि यहाँ पर शॉर्टिंग का डर नहीं रहेगा और मैग्नेटिक फील्ड जो है बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो बात आ गई कि यहाँ पर अब जो स्विचिंग करानी है वो बहुत फास्ट करानी है, एक सेकेंड में लगभग 10,000 बार से ऊपर की स्विचिंग करानी है। अगर हमें मैनुअल स्विचिंग करना होगा तो एक सेकेंड में हम मुश्किल से 5 बार 6 बार कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा हम नहीं कर सकते। तो फिर अब ये दूसरे टर्मिनल को ग्राउंड से अगर स्विच कराना है तो यहाँ पर ऐसा सेक्शन बनाया जाता है जो 10,000, 20,000, 40,000 बार एक सेकेंड में स्विचिंग ग्राउंड से करा दे। और इतना फास्ट स्विचिंग कराने के लिए यहाँ पर जो डिवाइस यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है मॉसफेट। तो ये अब यहाँ पर जो आप सेक्शन स्टार्ट देख रहे हैं, सेक्शन देख रहे हैं, ये हमारा STR सेक्शन है। STR सेक्शन यहाँ से ये जो दूसरे टर्मिनल से जुड़े हुए कंपोनेंट देख रहे हैं इसको हम लोग बोलते हैं STR section. STR section ये हो गया हमारा प्राइमरी, ये सेकेंडरी, ये हमारा जो सेक्शन देख रहे हैं एसटीआर।
ये हमारा जो है आउटपुट सेकेंडरी हो गया, ये फीडबैक हो गया, ये हमारा ऑक्सिलरी हो गया। तो इस वीडियो में हम आज कवर करने वाले हैं ये STR सेक्शन कैसे काम करता है। और फिर यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रोटेक्शन के लिए स्नबर सर्किट बना हुआ है, जहाँ पर एक डायोड, एक कैपेसिटर, रजिस्टर देख रहे हैं। तो ये स्नबर सर्किट है। तो हम STR सेक्शन और स्नबर सर्किट कैसे काम करता है ये सारा जो है इस वीडियो में बनाने बताने वाले हैं। तो हमने अभी अभी देखा कि हमारा जो ट्रांसफार्मर के दूसरे टर्मिनल पे है स्विचिंग करानी है और स्विचिंग बहुत फास्ट करानी है, तो उसके लिए क्या यूज कर दिया गया है, यहाँ पर एक मॉसफेट का यूज कर दिया गया। ये जो आप देख रहे हैं ये हमारा क्या है, एक मॉसफेट है। और यहाँ पर जो मॉसफेट स्विचिंग कराने के लिए यूज होता है वो मॉसफेट होता है एन चैनल का। एन चैनल का मॉसफेट जिसका ड्रेन जो है प्राइमरी के दूसरे टर्मिनल से जुड़ा रहेगा और सोर्स जो है वो ग्राउंड से जोड़ दिया जाता है। लेकिन ग्राउंड से डायरेक्ट न जोड़ के यहाँ पर देखेंगे कि एक शंट रजिस्टर यूज कर दिया जाता है। शंट का मतलब कि जिसका रेजिस्टेंस वैल्यू मिली ओम में रहता है, ये भी, भी करता है, मिली ओम में रहेगा तो कंटिन्यूटी बताता है, एलवीआर हो जाता है। तो शंट रजिस्टर के थ्रू यहाँ पर स्विचिंग कराई जाती है। डायरेक्ट इसलिए नहीं जोड़ा जाता है कि अगर ये मॉसफेट शॉर्ट हो जाए, ड्रेन टू सोर्स शॉर्ट हो जाए, तो ज़्यादा नुकसान होने से पहले ये शंट रजिस्टर फ्यूज की तरह काम करता है, ओपन हो जाता है, जिसकी वजह से सर्किट में ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एन चैनल का मॉसफेट है जिसका ड्रेन टर्मिनल टू से जोड़ दिया गया प्राइमरी कॉइल से, और सोर्स जो है एक शंट के थ्रू ग्राउंड कर दिया गया। लेकिन अब ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट डिस्कनेक्ट तभी होगा जब इसके गेट को कंट्रोल किया जाएगा। मतलब कि यहाँ पर जो मॉसफेट है इसके गेट को हमें कंट्रोल करना है, गेट पे ऐसा सप्लाई देना है, ऐसे गेट को ड्राइव करना है कि हमारा drain to source connect disconnect connect disconnect हो, कंडक्ट हो, लेकिन एक सेकेंड में दस हज़ार बार, बीस हज़ार बार, चालीस बार आवश्यकता के अनुसार। तो अब गेट पे जो सप्लाई दी जाती है वो दी जाती है पीडब्ल्यूएम की सप्लाई। इसके गेट पे जो अब सप्लाई चाहिए, पल्स चाहिए, वो चाहिए पीडब्ल्यूएम की supply. PWM, PWM pulse width modulate. PWM का फुल फॉर्म जो होता है वो पल्स विद मॉड्यूलेट होता है। मतलब कि इसके गेट पे अब जो गेट को इनेबल डिसेबल करने के लिए जो सप्लाई चाहिए वो पीडब्ल्यूएम की सप्लाई दी जाती है, जिसको पल्स विथ मॉड्यूलेट कहते हैं। वो पल्स के रूप में चलती है ऐसे ऐसे। ऊपर वाला जो आप देख रहे हैं ये ड्यूटी साइकिल होता है, इतना देर के लिए गेट इनेबल रहेगा, ऑन रहेगा, और ये जो नीचे वाला देख रहे हैं वो डिसेबल ऑफ कंडीशन होता है। इतना देर जब पल्स जाएगा तो वो क्या रहेगा, ऑफ रहेगा। अब स्पीड जो स्विचिंग की घटानी बढ़ानी होती है, इसी पल्स का जो ये विड्थ चौड़ाई देख रहे हैं, इसी को कम ज़्यादा करके पल्स को कम ज़्यादा किया जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं पल्स विद मॉड्यूलेट। विड्थ मतलब कि चौड़ाई। अब मान लीजिए यहाँ पर हमें स्विचिंग ज़्यादा करानी है तो जो ड्यूटी साइकिल ऑन वाला देख रहे हैं इसको ज़्यादा कर दिया जाएगा और ऑफ वाले को कम कर दिया जाएगा। अगर ड्यूटी साइकिल हमें बढ़ानी है, पल्स पीडब्ल्यूएम की सप्लाई हमें अगर बढ़ा के देनी है तो ऑन वाले को ज़्यादा किया जाएगा, ऑफ वाले को कम किया जाएगा। वो ऐसे देखिए, तो जब यहाँ पर स्विचिंग बढ़ानी होगी तो गेट पे जो पीडब्ल्यूएम की सप्लाई दिया जाएगा उसमें ड्यूटी साइकिल को बढ़ा दिया जाएगा। ड्यूटी साइकिल बढ़ाने का मतलब कि ऑन वाला जो ड्यूटी साइकिल है वो ज़्यादा रखा जाएगा और ऑफ वाले को कम रखा जाएगा। ये देखिए, इसी को पीडब्ल्यूएम की सप्लाई बोलते हैं। मतलब ये जो पल्स विड्थ बन रहा है, विड्थ जो चौड़ाई बन रही है, इसमें ऑन वाली क्या है, ज़्यादा है। इतना देर के लिए ऑन रहेगा और इतनी देर के लिए क्या रहेगा, ऑफ रहेगा। इतना देर के लिए ऑन रहेगा, इतनी देर के लिए ऑफ रहेगा, इतना देर के लिए ऑन रहेगा, इतनी देर के लिए ऑफ रहेगा। मतलब हम कहेंगे कि पल्स क्या हो गया, बढ़ गया। अगर स्विचिंग कम करनी है तो ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई आपको ऐसे दिखेगी। अगर वही स्विचिंग की स्पीड कम करनी है तो ये जो चौड़ाई है, ड्यूटी साइकिल की जो चौड़ाई है, उसको कम कर दिया जाता है। तो विड्थ को कम और ज़्यादा करके, पीडब्ल्यूएम की सप्लाई को कम और ज़्यादा करके यहाँ पर स्विचिंग कराया जाता है। अब एक बार दिखा रहे हैं कि पल्स को कम कैसे किया जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि ऑन वाला कम है और ऑफ वाला क्या है, ज़्यादा है। अगर ऐसे पल्स चलेगा तो इसमें ऑन वाला बहुत कम है, ऑफ वाला क्या है, बहुत ज़्यादा है। तो इसका मतलब कि पीडब्ल्यूएम में यहाँ पर जो पल्स चल रहा है वो क्या हो गया, कम हो गया। तो यहाँ पर कम ज़्यादा क्यों किया जाता है, आउटपुट के हिसाब से। अगर आउटपुट कम बन रहा है तो यहाँ पर पल्स ज़्यादा कर दिया जाता है, ड्यूटी साइकिल बढ़ा दिया जाता है, और आउटपुट अगर ज़्यादा बन रहा है तो ड्यूटी साइकिल को यहाँ पे कम कर दिया जाता है। तो इस तरीके से गेट पे पीडब्ल्यूएम की सप्लाई देकर ड्रेन और सोर्स के बीच में स्विचिंग कराई जाती है। लेकिन अब बात आ गई कि ये जो पीडब्ल्यूएम की सप्लाई है वो गेट पे आए कहाँ से, वो गेट पे आए कहाँ से। तो यहाँ पर जो पीडब्ल्यूएम की सप्लाई गेट पे देने के लिए, ड्राइव करने के लिए एक आईसी लगती है, जिसको हम लोग स्विचर आईसी या गेट ड्राइवर आईसी या पीडब्ल्यूएम आईसी के नाम से जानते हैं। तो फ्रेंड्स, कहने का मतलब है कि अब हमें इस मॉसफेट से स्विचिंग कराना है, ड्रेन सोर्स को आपस में कनेक्ट डिस्कनेक्ट करना है, इनेबल डिसेबल करते रहना है। लेकिन वो किसके इशारे पे, तो गेट पे जैसा पीडब्ल्यूएम की सप्लाई आएगी वैसा। लेकिन ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई आएगी कहाँ से, तो पीडब्ल्यूएम की सप्लाई देने के लिए यहाँ पर एक आपको ज़्यादातर पीसीबी में छः पिन का आईसी देखने के लिए मिलेगी, जिसको गेट ड्राइवर आईसी कहते हैं या पीडब्ल्यूएम आईसी कहते हैं। ये पिन डिटेल अलग भी हो सकता है, लेकिन ज़्यादातर छः पिन की एक छोटी सी आईसी आपको इस शेप में दिखेगी। और इसमें क्या होता है कि एक पिन वीसीसी का हो सकता है, एक पिन आईसी का ग्राउंड का हो सकता है, और एक पिन जो है वो पीडब्ल्यूएम का हो सकता है जो गेट पे जाएगा, और एक पिन इसका बाईपास का होता है, और एक पिन इसका एनसी भी हो सकता है, या एक पिन इसका फीडबैक लेने के लिए भी हो सकता है। तो बहुत सारी पिनें इसमें हो सकती है, छः पिन में कुछ एनसी भी हो सकती हैं। तो कौन-कौन सी पिन हो सकती हैं और उनका काम क्या है उसको मैं बताने जा रहा हूं, उसको ध्यान से देखिए।
तो इसमें जो एक पिन होगी जहां से पीडब्ल्यूएम की सप्लाई निकल के गेट पे जाएगा, उस पिन को हम लोग कहते हैं पीडब्ल्यूएम की पिन। जैसे यहाँ पे आप एक नंबर जैसे हमने बनाया है डेटा शीट के अनुसार ये पिन डेटा अलग अलग हो सकता है। तो ये जो एक नंबर की पिन है वो पीडब्ल्यूएम की पिन है, जहाँ पर पीडब्ल्यूएम की जो सप्लाई है वो गेट पे जाएगी। लेकिन गेट पे ये सप्लाई जाने के लिए गेट पे हम देखेंगे कि कुछ प्रोटेक्शन भी यूज किया जाता है, जैसे रजिस्टर लगा रहेगा और कहीं देखेंगे तो एक रिवर्स बायस में डायोड भी लगा रहेगा। यहाँ पे एक रिवर्स बायस में डायोड भी देखने के लिए मिल जाता है। ये क्या करता है कि जो ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई जाती है, इसमें अगर निगेटिव नॉइज बना रहता है तो उसको कंप्रेस करके ख़त्म करने का काम करता है ताकि पॉजिटिव ही जाए। और यहाँ पर एक हम पुल डाउन रजिस्टर भी देखते हैं, इसके गेट पे एक रजिस्टर देखेंगे जिसका दूसरा सिरा ग्राउंड रहेगा। वो रजिस्टर जो है इसके गेट को डिस्चार्ज करने के लिए लगा रहता है। जैसे यहाँ पर एक रजिस्टर आप देख रहे हैं, ये इसके गेट को डिस्चार्ज करने के लिए। डिस्चार्ज करने का मतलब कि जब ये ऑन वाला जाएगा उस समय गेट इनेबल रहेगा और ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट रहेगा। लेकिन जैसे ये नीचे वाला ऑफ वाला पल्स जाएगा उस समय ड्रेन और सोर्स को डिस्कनेक्ट कर देना है। जबकि आप मॉसफेट को चेक किए होंगे कि गेट को जब हम इनेबल कर देते हैं तो ड्रेन टू सोर्स बहुत देर तक भी पाने लगता है, कंटिन्यूटी बताने लगता है। इसका मतलब कि अगर एक सेकंड में दस बार ऑन ऑफ करना है ड्रेन सोर्स को, तो ऑफ के समय ड्रेन सोर्स ऑफ होना चाहिए, डिस्कनेक्ट होना चाहिए। तो वो तुरंत डिस्कनेक्ट हो जाए ऑफ के समय, उस समय एक क्या लगा दिया गया यहाँ पर पुल डाउन रजिस्टर। जैसे ही यहाँ पर ड्यूटी साइकिल पॉजिटिव में रहेगा, ड्रेन सोर्स आपस में कनेक्ट रहेगा, और जैसे ही ऑफ कंडीशन में रहेगा ग्राउंड आ जाएगा गेट पे, तो जैसे ही गेट पे निगेटिव आएगी एनपीएन चैनल का गेट क्या हो जाएगा, डिस्चार्ज हो जाएगा। तो मतलब ऑन के समय ये ड्रेन टू सोर्स इनेबल रहे और ऑफ के समय ये निगेटिव गेट पे चला जाए ताकि ये उस समय पूरा डिसेबल रहे। इसके चलते यहाँ पर एक जो रजिस्टर लगा गया है, पुल डाउन का रजिस्टर लगाया गया है, जो गेट को डिस्चार्ज करने का काम करेगा। तो ये किस पिन का डिटेल हमने बताया, पीडब्ल्यूएम का पिन। लेकिन कोई भी आईसी होती है उसको वीसीसी सप्लाई चाहिए। तो यहाँ पर जो गेट ड्राइवर आईसी यूज होती है, पीडब्ल्यूएम आईसी यूज होती है, इसको वीसीसी सप्लाई चाहिए। तो एक पिन इसका वीसीसी सप्लाई का होता है, जिस पर 20 वोल्ट से लेकर 1.5 वोल्ट के बीच में अलग अलग आईसी होती है, उनको वीसीसी सप्लाई चाहिए। 20 वोल्ट से लेकर 1.5 वोल्ट 2 वोल्ट के बीच में चाहिए। अब बात आ गई कि इस आईसी को वीसीसी कैसे दिया जाए, क्योंकि ये प्राइमरी सेक्शन में है और प्राइमरी सेक्शन में जो डीसी सप्लाई वो 300 वोल्ट है और इसको चाहिए मान लीजिए कितना, 20 वोल्ट से लेकर मान लीजिए 2 वोल्ट तक चाहिए इसके वीसीसी पे 20 वोल्ट से 2 वोल्ट के बीच में सप्लाई चाहिए और यहाँ पर हमारा बन रहा है 300 वोल्ट। अब कैसे दिया जाए, तो उसके लिए ये जो पिन आप देख रहे हैं 2 नंबर हमने जो बनाया है वो वीसीसी की है। यहाँ पर 20 वोल्ट से 2 वोल्ट के बीच में सप्लाई देना हो और वो सप्लाई कैसे दिया जाए, क्योंकि अभी तो SMPS ऑन ही नहीं हुआ है कि हमें ऑक्सिलरी में सप्लाई मिले या सेकेंडरी में मिले। पहले तो इसका रिक्वायरमेंट पूरा होगा, तब ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई देगी गेट पे, तब स्विचिंग होगा, तब आउटपुट बनेगा। तो सबसे पहले तो इसका वीसीसी रिक्वायरमेंट पूरा करना पड़ेगा। तो इस पिन पे हमें कितना देना होगा, 20 वोल्ट से लेकर 2 वोल्ट के बीच में हर पीसीबी में अलग अलग मिलेगा। तो वो कैसे दिया जाता है, तो यहाँ पर जो 300 वोल्ट बन रहा है, हम देख रहे हैं कि यहाँ पर भी रजिस्टर, यहाँ पर भी रजिस्टर लगा के और एक रजिस्टर को ग्राउंड से जोड़ जोड़ दिया गया। तो यहाँ पर बना दिया गया एक वोल्टेज डिवाइडर, जिसमें ये R1 हो गया और ये जो रजिस्टर जुड़ा हुआ है R2 हो गया। अब दोनों के हिसाब से यहाँ पर जो वोल्टेज डिवाइड होगा 300 से, वो हमारा 20 वोल्ट से लेकर 200 वोल्ट में रहेगा। मतलब इस तरीके से R1 R2 की वैल्यू रखी जाती है कि इसके VCC पे जो वोल्टेज बनता है हमारा 20 वोल्ट से 2 वोल्ट के बीच में होता है और इस तरीके से इस आईसी को VCC सप्लाई मिल जाती है। फिर इस आईसी का एक पिन जो होता है वो ग्राउंड से होता है, जैसे यहाँ पर देख रहे हैं, क्योंकि किसी भी आईसी का पिन ग्राउंड होना चाहिए तभी तो स्विचिंग होगा। तो एक पीडब्ल्यू का पिन गेट पे चला गया, वीसीसी वोल्टेज डिवाइडर बन के आ गया और एक पिन इसका क्या हो गया, ग्राउंड का हो गया। एक पिन जो है वो इसका ग्राउंड का हो गया। अब इतने से क्या होगा कि ये आईसी स्विचिंग करना स्टार्ट कर देगी, पीडब्ल्यू की सप्लाई गेट पे भेजेगी और स्विचिंग स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन जब ये स्विचिंग पल्स भेजती है तो इसके अंदर एक्स्ट्रा फ्रिक्वेंसी बनता है जिसको बाईपास करना होता है, जिसको बाईपास करके ग्राउंड में डालना होता है। तो उसके लिए एक और पिन रहता है जिससे ये आईसी सेफ रहती है, उस पिन को बोलते हैं बीपी। बीपी बीपी का मतलब कि बाईपास, बाईपास। तो हम देखेंगे कि इस आईसी में एक और पिन रहेगा जिसपे एक नॉन पोलराइज कैपेसिटर लगा के और दूसरा हिस्सा उसका जो रहेगा ग्राउंड से रहेगा। इस पिन को हम बोलते हैं बाईपास पिन। इस पिन पे अगर हम वोल्टेज चेक करें तो यहाँ पर वोल्टेज हमें 5.8 वोल्ट, मतलब पाँच साढ़े पाँच वोल्ट हमें बाईपास वाले पिन पे देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि इसके अंदर सब रेगुलेटर आईसी वो सब लगी रहती है। तो ये बाईपास पिन जो है वो आईसी के प्रोटेक्शन के लिए यूज होता है। एक्स्ट्रा फ्रिक्वेंसी ये सब, या इसके अंदर जो नॉइज होता है पल्स जनरेट करते समय वो सारा ग्राउंड में पास कर दिया जाता है। तो यहाँ पर हमें जो वोल्टेज देखने के लिए मिलेगा वो पाँच साढ़े पाँच वोल्ट तक देखने के लिए मिलता है। उसके बाद इसका एक पिन जो होता है वो होता है इनेबल का, इनेबल या अंडर वोल्टेज बोलते हैं, या हम लोग अपने भाषा में इसको बोलते हैं फीडबैक का। एक पिन जो होता है वो फीडबैक का होता है। इसका मतलब कि ये आईसी जब स्विचिंग कराती है तो पीडब्ल्यूएम जैसे इसको वीसीसी ग्राउंड पूरा मिल जाता है, ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई देना स्टार्ट कर देती है। हमारा मोस्फेट स्विचिंग करने लगता है। जब मोस्फेट स्विचिंग करने लगता है तो प्राइमरी में मैग्नेटिक फील्ड बनता है, जिसकी वजह से सेकेंडरी में मैग्नेटिक फील्ड ट्रांसफर होने लगता है और यहाँ पर डीसी बनना स्टार्ट हो जाता है। कैसे बनता है अभी वो मैं नहीं बता रहा हूँ, अभी हम STR सेक्शन कैसे काम करता है उसके बारे में इस वीडियो में बता रहा हूँ। तो होता क्या है कि आउटपुट जब बनने लगता है तो आउटपुट हमने SMPS में बताया कि SMPS का जो आउटपुट है वो फिक्स रहता है, इनपुट में कम ज़्यादा वोल्टेज हो जाए फिर भी आउटपुट फिक्स रहता है। लेकिन आउटपुट फिक्स रखने का काम जो करती है यही आईसी करती है। इस आईसी को मालूम होना चाहिए कि आउटपुट कम बन रहा है या ज़्यादा बन रहा है। आउटपुट कम या ज़्यादा बन रहा है वो जो फीडबैक है इसको इनेबल वाले पिन पे मिलता है, फीडबैक वाले पिन पे मिलता है, जिससे इसको पता चल जाता है कि हमें स्विचिंग किस स्पीड से करानी है, हमें जो पीडब्ल्यूएम का ड्यूटी साइकिल पल्स रखना है वो किस स्पीड में रखना है, वो इसको तभी पता चलता है जब इसको फीडबैक मिलता है। तो इस आईसी का एक पिन फीडबैक का होता है जो आउटपुट से फीडबैक आता है कि इसको स्विचिंग किस हिसाब से करानी है, क्योंकि इनपुट में जब वोल्टेज कम होगा तो इसका भी वोल्टेज आउटपुट में कम होगा।
लेकिन जैसे ही फीडबैक मिलेगा कि वोल्टेज आउटपुट में कम हो गया, स्पीड अपना पीडब्ल्यूएम का स्पीड जो है बढ़ा देगी और आउटपुट फिक्स हो जाएगा। जैसे ही इनपुट में वोल्टेज कम होगा आउटपुट में कम होगा, जैसे ही इनपुट में बढ़ेगा आउटपुट में बढ़ेगा। लेकिन जैसे ही फीडबैक मिलेगा इसको कि वोल्टेज बढ़ गया है तो पीडब्ल्यूएम की स्पीड कम कर देगी, वोल्टेज को क्या कर देगी, मेंटेन। मतलब कि ये आईसी जो है स्विचिंग कराने का काम कर ही रही है और साथ में आउटपुट को फिक्स रखने के काम यही कर रही है, क्योंकि स्विचिंग के स्पीड से आउटपुट को ये कंट्रोल करती है कम और ज़्यादा अगर हो रहा है वोल्टेज वहां पे तो ये स्पीड और फिक्स रखती है। तो एक पिन इसमें जो रहता है वो फीडबैक का रहता है, जो कि ऑप्टो कपलर के थ्रू जुड़ा रहता है। इसको हम अगले टॉपिक में बताएंगे, पहले STR सेक्शन के बारे में बता दे रहे कैसे काम करता है। उसके बाद एक पिन इसमें आप देखेंगे वो आईसेंस का होता है, किसी में ये पिन एनसी रहता है और किसी किसी में रहता है। आईसेंस का मतलब ये होता है कि अगर ये हमारा मॉस्फेट स्विचिंग करा रहा है तो इस पे लोड कितना है वो यहाँ पर शंट रजिस्टर के थ्रू इसको मिलता रहता है। इसके अंदर कंपैरेटर आईसी ये सब लगी रहती हैं जो इस सर्किट के लोड को सेंस करता है। और एक स्टैंडर्ड सेंस बना दिया, एक स्टैंडर्ड बना दिया गया है कि अगर इतने तक एम्पियर ले रहा है तो ये आईसी समझ जाए कि हमें स्विचिंग कराना है। और जब ओवरलोड हो जाता है शॉर्टिंग की वजह से या किसी खराबी की वजह से आउटपुट में कुछ ओवरलोड होता है तो ये आईसी को करंट सेंसिंग से पता चल जाता है कि कुछ चीज़ें खराब हो चुकी हैं, शॉर्ट हो चुका है, जिससे ये पीडब्ल्यूएम की सप्लाई देना बंद कर देती है और गेट जो है ड्राइव होना बंद हो जाता है, जिससे नुकसान बच जाता है। मतलब कि आईसेंस वाली जो पिन है वो एस टी आर आई सी या ड्राइवर आईसी को इसलिए मिलता है ताकि आउटपुट में इसको जैसे ही लगता है कि कुछ खराब हो गया, शॉर्टिंग हो गया, एम्पियर ज़्यादा लेने लगा, उस समय ये STR सेक्शन पे स्विचिंग कराना बंद कर देती है और सारा सप्लाई हमारा बंद हो जाता है। तो ये, ये भी एक प्रोटेक्शन के लिए ही यूज होता है। तो इस तरीके से हमारा जो छः पिन का S T R gate driver IC है वो ऐसे काम करती है और यहाँ हमारा क्या होगा, स्विचिंग होगा। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं। हमारा स्विचिंग स्टार्ट हो गया, पीडब्ल्यूएम की सप्लाई निकलना गेट पे आ गया और यहाँ पर ग्राउंड से क्या होने लगा, स्विचिंग होने लगा। और ग्राउंड से जब स्विचिंग होने लगेगा तो यहाँ पर हमारा मैग्नेटिक फील्ड बनने लगेगा प्राइमरी में और ये सेकेंडरी में क्या होगा, ट्रांसफर होगा। लेकिन एक चीज यहाँ पर और समझना है, जैसे ही STR सेक्शन में स्विचिंग होता है, यहाँ पर हमारा जो प्राइमरी कॉइल का टर्मिनल है यहाँ पर हमारा 300 वोल्ट बना रहता है, प्लस 300 वोल्ट। और दूसरे टर्मिनल पे जब स्विचिंग होता है, ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट होता है तो यहाँ पर जीरो वोल्ट होता है। और जैसे ही ये डिस्कनेक्ट होता है वहां पर कितना वोल्ट आ जाता है, 300। यहाँ पर 300 मतलब यहाँ पर जीरो, तीन सौ, जीरो, तीन सौ ऐसे स्विचिंग के दौरान होता रहता है। लेकिन कॉइल की एक खासियत है, कॉइल की एक खासियत है कि कॉइल के अंदर जब सप्लाई दी जाती है तो एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है, लेकिन जैसे ही सप्लाई को बंद किया जाता है यहाँ पर वो मैग्नेटिक फील्ड रिवर्स वोल्टेज के रूप में कन्वर्ट होता है। मैग्नेटिक फील्ड जो बना रहेगा वो रिवर्स वोल्टेज के रूप में कन्वर्ट होगा तब जब अचानक से उसको बंद कर दिया जाए। तो यहाँ पर एक बार बंद नहीं किया जा रहा है, यहाँ पर एक सेकेंड में दस हजार बार, बीस हजार बार ऑन करके उसको क्या किया जा रहा है, बंद किया जा रहा है। जैसे हम देखते हैं कि हमारे घरों के सर्किट में अगर कोई हैवी मोटर चलता है जिसके अंदर कॉइल लगा रहता है, वो चलता रहता है, चलता रहता है, जैसे हम उसको बंद करते हैं कि स्पाइक आता है, तो एक बार बंद करने से उसके अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड बना रहता है वो स्पाइक रूप में रिवर्स में आता है। तो सोचिए कि एक बार बंद करने पर स्पाइक रूप में आ रहा है और यहाँ पर एक सेकेंड में दस हजार बार, बीस हजार बार बंद होगा तो कितना स्पाइक आएगा, और स्पाइक जो आता है वो वोल्टेज को क्या करता है, बढ़ाता है। अब जैसे ही स्पाइक यहाँ पर बनना स्टार्ट होगा, वोल्टेज बढ़ेगा, उस समय हमारा STR सेक्शन जो है वो खराब हो सकता है। STR सेक्शन का मॉसफेट खराब हो सकता है, गेट ड्राइवर आईसी खराब हो सकती है और ट्रांसफार्मर का प्राइमरी कॉइल भी खराब हो सकता है जब जब यहाँ पर स्विचिंग होगी। तो स्विचिंग भी कराना जरूरी है और इन STR सेक्शन को खराब भी नहीं होने देना है, क्योंकि स्विचिंग दौरान यहाँ पर हमारा स्पाइक बढ़ेगा। स्पाइक क्या करेगा, STR सेक्शन के सारे कंपोनेंट को खराब भी कर सकता है और स्विचिंग भी कराना है, तो स्विचिंग भी कराना है और स्पाइक से नुकसान भी नहीं होने देना है। तो उसके प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर एक बनाया जाता है स्नबर सर्किट। यहाँ पर एक बनेगा आपका स्नबर सर्किट, स्नबर सर्किट। अब स्नबर सर्किट जो देखते हैं वो आरसीडी स्नबर सर्किट बनता है। आरसीडी का मतलब कि एक रजिस्टर लगा रहेगा और एक कैपेसिटर लगा रहेगा नॉन पोलराइज और एक डायोड, एक डायोड लगा रहेगा। अब देखिए अब ये कैसे प्रोटेक्ट करता है, यहाँ पर वोल्टेज कैसे स्विचिंग के दौरान बढ़ता है, थोड़ा सा इसको समझना है, तो ये आप नोट कर लीजिएगा। ये हमारा स्नबर सर्किट है। अब क्या हुआ कि जैसे ही ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट होगा, ऑन होगा, जैसे ही गेट इनेबल होगा, ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट होगा, उस समय यहाँ 300 वोल्ट रहेगा और यहाँ पर कितना हो जाएगा, जीरो। मतलब उस समय यहाँ पे प्लस और उस समय यहाँ पे माइनस। देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, जब ये ड्रेन टू सोर्स आपस में कनेक्ट रहेगा, स्विच ऑन रहेगा, उस समय ये प्लस रहेगा, ये माइनस रहेगा। और जैसे ही ड्रेन सोर्स ऑफ होगा, बंद होगा, ये रिवर्स हो जाता है। मतलब उस समय यहाँ माइनस हो जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा हमारा प्लस, कुछ ही देर के लिए यहाँ पर हो जाएगा हमारा प्लस। अब जब यहाँ पे प्लस होगा तो वो स्पाइक के रूप में होगा, 300 से ज्यादा वोल्ट हो जाएगा। अब 300 से ज्यादा वोल्ट हो जाएगा तो हमारा मॉसफेट भी खराब हो सकता है और गेट ड्राइवर आईसी भी खराब हो सकती है और ये हमारा जो प्राइमरी कॉइल है वो भी खराब हो सकता है, क्योंकि एक सेकंड में 10,000 बार बढ़ेगा। अब उसको क्या किया जाता है कि डायोड लगा दिया गया। अब जैसे ही यहाँ पे माइनस और यहाँ पे प्लस होगा, एक्स्ट्रा वोल्टेज बनेगा प्लस ऑफ के समय। ऑफ के समय तो जीरो होना चाहिए, लेकिन जो रिवर्स आएगा वो प्लस को ये डायोड क्या करेगा, ऊपर भेजेगा, प्लस को ऊपर भेजेगा। लेकिन हमने पढ़ा है कि डायोड किसी भी चीज को एनोड से फॉरवर्ड तब करेगा जब इसके कैथोड पे वोल्टेज जो है एनोड से कम रहेगा। तो अभी इसके कैथोड पे जो वोल्टेज वो कितना है, 300 है। और जैसे ही स्पाइक आएगा रिवर्स में, वो 300 से ज्यादा होगा तो ये एनोड की तरफ से ज़्यादा वोल्टेज की तरफ क्या कर देगा, पास कर देगा, और वो कहाँ चला जाएगा, मेन सप्लाई में चला जाएगा। तो मेन सप्लाई में जब चला जाएगा तो बढ़ेगा नहीं, और उसको कंप्रेस करने का, स्पाइक को कंप्रेस करने के लिए यहाँ पर कैपेसिटर भी लगा हुआ है जो स्पाइक को चार्ज करके डिस्चार्ज कर देता है। तो स्पाइक को चार्ज डिस्चार्ज करके ही समाप्त करता है। तो यहाँ पर जो हमारा लगा हुआ है सर्किट, ये स्नबर सर्किट होता है जो स्विचिंग के दौरान STR सेक्शन में लगे हुए कंपोनेंट को प्रोटेक्शन करता है। अब आप कहेंगे कि वोल्टेज बढ़ता कैसे, तो थोड़ा सा मैं समझा रहा हूँ, उसको भी समझ लीजिए। अब मान लीजिए जब स्विचिंग नहीं हो रहा है तो उस समय एक यहाँ पर एक पावर सप्लाई बैटरी बना हुआ है। मान लीजिए ये क्या है, एक बैटरी है, यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे क्या है हमारा प्लस है। कितने वोल्ट की एक बैटरी बनी हुई है यहाँ पे, तो यहाँ पर एक बैटरी जो बनी हुई है, ये माइनस और ये प्लस, यहाँ पर जो बैटरी बनी हुई है मान लीजिए 300 वोल्ट की बनी हुई है, जिसका प्लस यहाँ है और माइनस यहाँ है। जैसे ही स्विचिंग स्टार्ट होगा और बंद होगा, यहाँ पर प्लस हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस, मतलब कि यहाँ पर उस समय एक और बैटरी लग जाएगी, ये प्लस हो जाएगा और ये माइनस हो जाएगा रिवर्स में। फिर क्या होगा कि जैसे ही स्विचिंग ऑन होगी फिर यह रिवर्स में यहाँ पर माइनस होगा और यहाँ पे प्लस होगा, इस टाइप के, यहाँ पर प्लस ऑन होगा और जैसे ही ऑफ होगा रिवर्स हो जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा माइनस कुछ समय के लिए, यहाँ पर माइनस और यहाँ पे प्लस, मतलब कि एक तो पहले से बैटरी थी जिसका यहाँ पे प्लस था, और जैसे ही स्विचिंग ऑफ होगी उस समय फिर एक नया बैटरी बन जाएगा जिसका यहाँ पर माइनस हो गया और यहाँ पर क्या हो गया प्लस, मतलब कि फिर ये ऐड हो जाएगा। सीरीज में अगर दो बैटरी लगा देंगे तो वोल्टेज क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जैसे ही सप्लाई रिवर्स होती है, 300 वोल्ट की एक बैटरी तो लगी रहती है, उसी में सीरीज में एक और वोल्टेज बैटरी बन जाता है स्पाइक के रूप में। तो अब यहाँ पर वोल्टेज जेन्युइन सी बात है कि 300 से क्या हो जाएगा, अधिक हो जाएगा। लेकिन ये कितनी देर के लिए अधिक हो रहा है, एक सेकंड में 10,000, 20,000, मतलब यहाँ पर जो स्विचिंग चलता है वो 20 किलो हर्ट्ज, 30 किलो हर्ट्ज, 40 किलो हर्ट्ज की स्विचिंग यहाँ पे चलती है, तो आउटपुट क्या रहता है, मेंटेन रहता है। तो उतनी बार जब स्पाइक एक्स्ट्रा आ रहा है तो उसको ऊपर डालने के काम करने के लिए क्या लगाया जाता है, स्नबर सर्किट। अब ध्यान दीजिए, अगर स्नबर सर्किट का कोई भी कंपोनेंट खराब हो गया, चाहे ये रजिस्टर या डायोड शॉर्ट हो गया, उस समय क्या होगा कि हमारा STR सेक्शन का मोस्फेट या जो गेट ड्राइवर आईसी है वो तुरंत शॉर्ट होगी, तुरंत शॉर्ट हो जाएगी, क्योंकि स्नबर सर्किट जब काम करना बंद करेगा तो तुरंत शॉर्ट होगी। साथ में हमारा ट्रांसफार्मर का प्राइमरी कॉइल भी शॉर्ट हो सकता है या खराब हो सकता है। तो जब भी किसी SMPS में आप देखिए कि STR सेक्शन का कंपोनेंट खराब हो गया है, स्विचिंग कराने वाला कंपोनेंट खराब हो गया है, शॉर्ट हो गया है, तो उसको बदलने से पहले आप स्नबर सर्किट को जरूर चेक करिए कि रजिस्टर, कैपेसिटर, डायोड जो है वो तो खराब नहीं हुए हैं। अगर वो खराब हुए हैं तो तुरंत पहले इनको बदलिए, तब ये सारे कंपोनेंट बदलिए। अगर आप इन खराब है डायोड शॉर्ट है और इसको ना बदल के आप आईसी या मॉस्फेट लगा दे रहे हैं और उसके बाद जैसे ही सप्लाई देंगे तुरंत ये क्या हो जाएगा, शॉर्ट हो जाएगा। तो जैसे ही हम मॉस्फेट या एसटीआर या switching gate driver IC change कर रहे हैं और बार बार शॉर्ट हो जा रहा है, तो एक बार हमें इसको भी चेक करना जरूरी होता है।
तो ये हो गया हमारा STR सेक्शन और ये हो गया हमारा स्नबर सर्किट, जो कि प्राइमरी STR सेक्शन के प्रोटेक्शन के लिए यूज किया जाता है। अब बात आ गई कि हम चेक कैसे करें कि हमारे प्राइमरी सेक्शन के STR सेक्शन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो इधर हमें स्विचिंग चेक करना पड़ेगा। हमें इस साइड क्या चेक करना पड़ेगा, स्विचिंग। STR सेक्शन को शॉर्टकट में चेक करने के लिए हमें मल्टीमीटर को फ्रिक्वेंसी रेंज पे सेट करना होगा, हर्ज रेंज पे चेक करना होगा और देखना होगा कि स्विचिंग प्राइमरी में हो रही है कि नहीं। अब स्विचिंग कहाँ चेक करना है उसको ध्यान देना है। मल्टीमीटर को रखना है फ्रिक्वेंसी रेंज पे और ब्लैक प्रोब को रख दीजिएगा ग्राउंड पे। मल्टीमीटर का जो ब्लैक प्रोब है उसको ग्राउंड पे रख दीजिएगा और रेड प्रोब को रखिएगा ये जो मॉसफेट है उसके ड्रेन पे। याद रखिए, जब भी आपको STR सेक्शन में चेक करना है स्विचिंग हो रहा है कि नहीं हो रहा है, चाहे आप DSO से चेक करिए या आपके मल्टीमीटर में अगर फ्रिक्वेंसी रेंज है, हर्ज रेंज है, उससे चेक करना चाहते हैं तो मल्टीमीटर को सेट करिए हर्ज रेंज पे या DSO को सेट करिए और ग्राउंड कहाँ से लेना है, मेन फिल्टर कैपेसिटर से ग्राउंड लीजिए और पॉजिटिव वाले प्रोब को कहाँ रखना है, ड्रेन पे, मतलब ग्राउंड से ड्रेन पे। आप देखिए अगर यहाँ पर किलो हर्ज में आपको स्विचिंग दिख रही है तो ये मान के चलिए कि STR सेक्शन काम कर रहा है। अगर आपको यहाँ पर स्विचिंग नहीं दिख रही है, 300 वोल्ट यहाँ पे बन रहा है, तो ये मान के चलिए कि आपका STR सेक्शन काम नहीं कर रहा है। उस समय आपको IC और इस मॉसफेट को चेक करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आपके पास मल्टीमीटर में फ्रिक्वेंसी रेंज नहीं है या आपके पास DSO नहीं है, फिर भी आप STR सेक्शन की स्विचिंग चेक करना चाहते हैं तो उसको भी आप चेक कर सकते हैं DC वोल्ट रेंज पे। ध्यान दीजिएगा, अगर DC वोल्ट रेंज पे स्विचिंग चेक करना है तो वो पॉइंट मैं बता रहा हूं जहां पर आप एक पॉइंट पर रख के DC वोल्ट चेक करके पता लगा सकते हैं कि STR सेक्शन में स्विचिंग हो रही है या नहीं हो रही है। उसके लिए आपको आना है स्नबर सर्किट में, और स्नबर सर्किट में जो यहाँ पे डायोड का कैथोड लगा है, एनोड तो कहाँ है आपका T2 पे, तो जब एनोड पे चेक करेंगे तो जो मेन फिल्टर पे 300 वोल्ट बन रहा है वही आपको 300 वोल्ट इसके एनोड पे दिखेगा। और जब कैथोड पे डीसी वोल्ट चेक करेंगे, ग्राउंड तो ले लेना है एक जगह से, और रेड कहाँ रखना है इसके कैथोड पे। अगर कैथोड पे चेक कर रहा है, यहाँ पर वोल्टेज 300 से ज्यादा दिख रहा है, एनोड पे तो 300 दिख रहा है और कैथोड पे जा रहे हैं तो 340, 350, 380, 400 वोल्ट तक अगर दिख रहा है तो वो एक्स्ट्रा वोल्ट तभी दिखेगा जब STR सेक्शन में स्विचिंग होता है। तो एनोड पे अगर 300 वोल्ट दिख रहा है और कैथोड पे 40, 50, 60, 100 वोल्ट अधिक अगर दिख रहा है तो ये मान लीजिए कि आपका STR सेक्शन जो है वो प्रॉपर वर्क कर रहा है। अगर यहाँ पर आपको इनपुट में 300 दिख रहा है, आउटपुट में भी 300 दिख रहा है, तो ये मान के चलिए कि STR सेक्शन जो है आपका काम नहीं कर रहा है। तो ये मैंने जो आपको बताया वो अभी पूरा SMPS का नहीं बताया। पूरा SMPS में बहुत सारे सेक्शन होते हैं जिसको मैं समझाऊंगा आपको, लेकिन वीडियो लंबी ना हो इसके लिए एक एक सेक्शन समझा रहा हूं। और जैसे ही पूरा सेक्शन एक एक समझा दूंगा, लास्ट में एक वीडियो बनाऊंगा जो पूरे सेक्शन को एक साथ लेके चलूंगा। तो अभी आज के वीडियो में मैंने आपको SMPS के STR सेक्शन और स्नबर सर्किट के बारे में बताया। एक चीज मैं और बता दूं कि अभी हमने जो STR सेक्शन बताया वो मॉस्फेट स्विचिंग का बताया कि यहाँ पर जो स्विचिंग कराई जा रही है वो मॉस्फेट से कराई जा रही थी और इसको PWM की सप्लाई देने के लिए एक PWM IC लगी हुई थी। लेकिन STR सेक्शन बहुत टाइप के आते हैं। यहाँ पर एक पावर IC भी लगा होता है जिसके अंदर ये गेट ड्राइवर IC और ये जो मॉस्फेट है इनबिल्ट रहता है। मतलब इन सब के अंदर बस एक IC लग जाएगी और वो स्विचिंग कराती है। वो कैसे कराती है, तो वो पावर IC होती है जिसको स्विचर IC भी कहते हैं। तो अगला जो वीडियो बनाऊंगा मैं वो हमारा STR सेक्शन का ही रहेगा, लेकिन वो स्विचर IC से रहेगा कि स्विचर IC के द्वारा, पावर IC के द्वारा कैसे STR सेक्शन में स्विचिंग कराया जाता है और कैसे हमारा SMPS काम करता है। तो अभी हमारा अगला जो वीडियो चलेगा वो STR सेक्शन का ही रहेगा और वो रहेगा कि पावर IC से कैसे स्विचिंग कराई जाती है। पावर IC भी बहुत टाइप की मिलती है। और फिर इसके आगे ही ये मतलब जो सीरीज चल रहा है उसी में बताऊंगा कि अगर ये मॉस्फेट सही है और ये IC खराब हो जा रही है और ये IC मार्केट में कम मिलती है, मतलब छः पिन की IC तो मिलती है, पिन डिटेल अलग अलग होता है जिससे चलते वो सपोर्ट नहीं करती है, तो फिर अगर IC नहीं मिल पा रही है तो हम मॉड्यूल्स लगा के कैसे इस सेक्शन को सही करेंगे, वो सारा चीज़ जो है इसी सीरीज में हम आपको बताएंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिए, वीडियो को लाइक करिए, कमेंट जरूर करिए, क्योंकि जब आप कमेंट करते हैं तभी हम अपना क्लास से समय निकाल के वीडियो बनाते हैं। और जैसे ही दिखता है कि लाइक कमेंट थोड़ा सा कम आ रहा है तो देरी हो जाती है। तो आप जितना लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे, हम चाहेंगे कि उतना जल्दी से वीडियो आपके सामने लाएं। तो लाइक करिए, कमेंट करिए और आगे का सेक्शन देखने के लिए अगले वीडियो का आपको इंतजार होने नहीं दूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।